हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। Bihar STET 9 to 10 की सिलेबस क्या रहने वाली है, इस वीडियो में आपको पूरी तरह से कंप्लीट टॉपिक वाइज जो सिलेबस है वो आपको बता दिया जाएगा। 150 मार्क्स का जो टॉपिक वाइज सिलेबस है वो आपके सामने मैं रखने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। ये इंग्लिश सब्जेक्ट का टॉपिक है। इससे पहले मैं आपको बता दूं, मैथ्स के पेपर के जो सिलेबस हैं टॉपिक वाइज वो मैंने कवर करा रखा है। लिंक मैं जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने की कोशिश करूंगा, वहां से आपको मिल जाएगा। तो चलिए Bihar STET syllabus को हम लोग देखते हैं। कंप्लीट सिलेबस आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो चलिए पीडीएफ ओपन करते हैं और सारी जानकारी जो है आपको देता हूँ। By the way, previous year question paper और सिलेबस के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, yourmithunsingh@gmail.com पे मेल कर देना है। इंस्टा पे हो then do follow me at the rate I Mithun Singh. आपको जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और सिलेबस के बारे में वहाँ से आप डिस्कस करके सारी जानकारी ले सकते हो। तो चलिए इंग्लिश के सिलेबस को हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, जो यूनिट वन है वो होगा आपका हंड्रेड मार्क्स का। यूनिट वन जो होगा वो हंड्रेड मार्क्स का होगा और जो यूनिट टू होगा वो होगा फिफ्टी मार्क्स का। इसे आप पैडागॉजी और जो कुछ रीजनिंग या फिर जीके के क्वेश्चन यहाँ से आपसे पूछ लिए जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले बताते हैं कि इंग्लिश में क्या-क्या पूछा जाएगा। देखिए, ग्रामेटिकल आइटम एंड स्ट्रक्चर्स ये आपसे पूछा जाएगा। रिइंफोर्समेंट, जो रिइंफोर्समेंट है of item like sequence of tenses in connected speech, इससे सवाल पूछे जाएंगे आपसे। रिपोर्टेड स्पीच से सवाल पूछा जाएगा। यूजेस ऑफ नॉन फिनाइट से सवाल पूछे जाएंगे। पैसिव एक्टिव वॉइस जो होता है वो पूछ लिया जाएगा आपको। पंचुएशन मार्क से पूछा जाएगा कि सेमी कॉलम कहाँ लगेगा, कॉलम कहाँ लगेगा, डैश कहाँ लगेगा, हाइफन कहाँ लगेगा और पेरेंथेसिस कहाँ कहाँ लगेंगे, ब्रैकेट या फिर एक्सक्लेमेटरी मार्क्स जो है वो कहाँ लगेंगे, इससे सवाल पूछा जाएगा। प्रपोजिशन से सवाल पूछा जाएगा। Synthesis of using cohesive device जो है ये इंग्लिश का सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा। अब बात करते हैं बी नंबर की। तो बी नंबर में देखिए फ्रेजेस एंड ईडियम जो है इंक्लूडिंग फ्रेजल वर्ब जो है सवाल पूछे जाएंगे और जो प्रीपोजिशनल फ्रेजेस है उससे भी सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा। क्लाउज से सवाल पूछे जाएंगे जिसमें कि कंडीशनल जो क्लाउज है उससे सवाल आएगा। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से सवाल जो है आपसे पूछ लिए जाएंगे। एस्टेट की बात मैं कर रहा हूँ। आगे देखिए एस्टेट का जो अदर स्किल टेस्ट है उसमें क्या क्या आपसे पूछ लिया जाएगा। तो देखिए अदर्स में जो है आर्ट ऑफ टीचिंग आपसे पूछी जाएगी तीस मार्क्स का और जो अदर स्किल है वो बीस मार्क्स का होगा। अब इसे डिटेल्स में हम लोग देखते हैं कि क्या क्या रहने वाला है। पहले देख लो आर्ट ऑफ टीचिंग में पहले नंबर पे आर्ट ऑफ टीचिंग है। इसमें देखिए learning and teaching meaning progress and characteristic, ये आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा। आगे देखो टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स और इंस्ट्रक्शन ऑब्जेक्टिव मीनिंग और इसका जो टाइप्स है ब्लूम टेक्सोनोमी का वो पूछा जाएगा। मेथड टीचिंग मेथड जो है वो सवाल आपसे पूछ लिया जाएगा, जिसमें कि करेक्टरिस्टिक है, मेरिट है, डिमेरिट्स ऑफ मेथड है, इससे सवाल पूछा जाएगा। लेसन प्लान के क्या टाइप्स हैं, क्या फॉर्मेट है, क्या वेरियस मॉडल यूज करते हैं इसमें, उससे सवाल पूछा जाएगा। माइक्रो टीचिंग और इंस्ट्रक्शन एनालिसिस से सवाल पूछे जाएंगे। इफेक्टिव इकोसिस्टम ऑफ क्लासरूम से सवाल पूछे जाएंगे। टेक्स्ट बुक और लाइब्रेरी से सवाल पूछा जाएगा। क्वालिटीज़ ऑफ टीचर यानी कि शिक्षक की क्या विशेषता होनी चाहिए, उससे सवाल पूछ लिया जाएगा। Evolution and assessment of learning, इससे सवाल पूछे जाएंगे, यानी कि बच्चे का मूल्यांकन आप किस तरह से करोगे, उससे सवाल आपको देखने को मिलेगा। आगे देखते हैं, करिकुलम यानी कि पाठचर्या से सवाल पूछे जाएंगे। Factors of affecting teaching and learning, पढ़ाने के दौरान जो टीचिंग को कौन-कौन से फैक्टर प्रभावित करते हैं और लर्निंग को कौन-कौन से फैक्टर प्रभावित करते हैं, उससे सवाल पूछा जाएगा। टीचिंग एड्स यानी कि जो आप pie chart, model, TV, radio, computer या फिर स्मार्ट बोर्ड की मदद लोगे तो उसके बारे में सवाल पूछा जाएगा कि हैंड्स जो टीचिंग एड्स हैं उसको लर्निंग पे क्या इफेक्ट पड़ता है और उससे जो है कैसे आप जो है ओवरकम कर पाओगे चीज़ों को। आगे देखते हैं, जनरल नॉलेज के सवाल पूछे जाएंगे। अदर स्किल ट्वेंटी मार्क्स में, ट्वेंटी मार्क्स में आपको जीके भी पढ़ना है, करंट अफेयर्स भी पढ़ना है। आगे देखिए क्या है, इन्वायरमेंटल साइंस से सवाल पूछे जाएंगे, यानी कि ईवीएस भी आपको पढ़ना है। तीन सब्जेक्ट मैंने बता दिया। Mathematics भी आपसे थोड़े बहुत पूछ लिए जाएंगे, ऑब्वियसली पूछे ही जाएंगे मैथ्स का सवाल, और लॉजिकल रीजनिंग से सवाल पूछा जाएगा। तो कुल जमा बात ये हुई कि मैंने आपको दो यूनिट में बताया, यूनिट वन में हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन आएगा और यूनिट टू से जो है फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। यूनिट टू सभी का कॉमन है, तो आप किसी यूनिट के कॉमन सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ सकते हो। बाय द वे, वीडियो यहाँ तक देख ली है तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को ख़त्म करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जय हिंद नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें कि वीडियो आपने आखिरी तक देखी, मुझे इसका पता चल सके। Thank you so much for watching this video, have a good day.